स्वागत है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल बाबू स्टडी में। दोस्तों मैं आज कुछ बिहार बोर्ड से जो क्वेश्चन पूछा जाता है Biology में उसी का हम कलेक्शन किए हैं। आप लोग हमारे वीडियो को एंड तक वॉच करें और 2021 एग्ज़ाम का संपूर्ण तैयारी करें। ठीक है, तो चलती, चलते हैं अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो कि हम मेरा सत्रह, सत्रह नंबर जो प्रश्न है, सत्रह नंबर प्रश्न है जो कि एक से चौदह तक प्रश्न को, जो कि एक से एक से चौ सोलह तक प्रश्न को हम पिछले वीडियो में, पिछले वीडियो में बता चुके हैं। आप लोग हमारे वीडियो को आ, देख सकते हैं। तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाकर प्रेस कर दे। चलिए तो अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेरा पहला सत्रह नंबर प्रश्न है कि जब, जब जीव या पौधों के शरीर के किसी भाग में, भाग में क्षतिग्रस्त, क्षतिग्रस्त होने के पश्चात पूर्ण अंग का वापस निकलना क्या कहलाता है? ठीक है, तो मेरा आंसर हो जाएगा, तो मेरा ए नंबर आंसर हो जाएगा पुनरुद्भवन। ठीक है, पुनरुद्भवन ए नंबर आंसर हो जाएगा। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अठारह नंबर कि इनमें से कौन द्विगुणित है, इनमें से कौन द्विगुणित है? तो आप लोग जानते होंगे कि इसमें द्विगुणित होता है पराग। ठीक है, मेरा आंसर हो जाएगा सी नंबर पराग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस नंबर जीन प्रकंद का एक उदाहरण है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा मेरा सी नंबर अदरक। ठीक है, उसके बाद बीस नंबर क्वेश्चन है कि कलिका रोपण का उदाहरण है। कलिका रोपण का जो उदाहरण होता है वह क्या होता है? कलिका रोपण का उदाहरण तो आप लोग जानते हैं कि कलिका रोपण का उदाहरण, उदाहरण जो होता है कायिक जनन होता है। तो मेरा ए नंबर आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा कि इक्कीस नंबर पुनरुद्भव भवन की क्रिया निम्नलिखित में से किसमें होती है? ठीक है, तो मेरा इक्कीस नंबर का आंसर होगा कि स्पंजों में होता है। ठीक है, स्पंजों में ए नंबर आंसर सही होगा। उसके बाद बाईस नंबर जो क्वेश्चन है, बाईस नंबर क्वेश्चन है, बाईस नंबर क्वेश्चन है कि बाईस नंबर क्वेश्चन है कि जलकुंभी पैंसठ हजार से अधिक पौधे पौधे कितने माह में उत्पन्न करता है? ठीक है, तो आप लोग जानते हैं, आप लोग जानते हैं कि यह आठ माह में उत्पन्न करता है। ठीक है, तो मेरा आठ, आठ माह आंसर सही होगा ए नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है तेईस नंबर की, तेईस नंबर कि इनमें कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है? तो आप लोग जानते हैं कि बांस करता है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा बांस, जो कि ये पूछता है। ठीक है, तेईस नंबर क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में। उसके बाद चौदह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में किसमें बारह वर्ष की बारह वर्ष में सिर्फ एक बार पुष्प की पुष्प पुष्प खिलते हैं? ठीक है, तो आप लोग बताइए आंसर क्या होगा? तो मेरा जो होगा वह नीला कुरंजी होता है। ठीक है, नीला कुरंजी होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि आगियों में अवर्धी प्रजनन होता है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा मेरा आंसर बुलबीम द्वारा, बुलबीम द्वारा होता है। दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाकर प्रेस कर दे। दोस्तों <clears throat> आप लोग जानते हैं कि इस चैनल पे बिहार बोर्ड से ही रिलेटेड मतलब क्वेश्चन को इस पे डाला जाता है और संपूर्ण तैयारी की जाती है एग्ज़ाम का, एग्ज़ाम का। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो भी नोटिफिकेशन आता है उसको देखते रहिए। तो मेरा पच्चीस तो मेरा छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि रत्नधारियों में निषेचन का भाग क्या होता है? ठीक है, तो निषेचन का जो मेरा भाग होता है आप लोग जानते हैं कि फेनो, फेनो, फेलोपियन नलिका होता है। ठीक है, फेलोपियन नलिका होता है। तो मेरा 26 नंबर का आंसर डी होगा। उसके बाद चलते हैं अपने 27 नंबर प्रश्न की ओर। तो प्राकृतिक अनिषेचक जनन पाया जाता है। अनिषेचक जनन जो होता है वह किसमें पाया जाता है? तो आप लोग देख सकते हैं कि मधुमक्खी में पाया जाता है। तो मेरा बी नंबर आंसर सही होगा। उसके बाद 28 नंबर जो क्वेश्चन है मेरा 28 कि बिना निषेचन का फल निर्माण कहलाता है। देखिए बिना निषेचन के फल निर्माण जो कहलाता है वो मेरा, तो इसका आंसर होगा अनिषेचक जनन। ठीक है, अनिषेचक जनन होगा। उसके बाद उनतीस नंबर प्रश्न है कि पूर्ण कार्य कार्य कायांतरण पाया जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा मेरा उनतीस नंबर का मक्खी और मच्छर में, ठीक है, मक्खी और मच्छर में आंसर ए नंबर सही होगा। उसके बाद मेरा तीस नंबर प्रश्न है कि द्विनिषेचन का परिणाम होता है, जो कि ये क्वेश्चन पूछता है, द्विनिषेचन का परिणाम होता है, तो मेरा आंसर क्या होगा? तो मेरा आंसर जो होगा वह सी नंबर आंसर इसका सही होगा, ठीक है, भ्रूणपोष। तो मेरा इकतीस नंबर क्वेश्चन है <clears throat> कि एक पुमंग के संबंध में निम्नलिखित में कौन सही है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा मेरा, इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, अकायिकीय तथा अनुवांशिक रूप से समान, ठीक है। तो मेरा बत्तीस, बत्तीस नंबर प्रश्न है कि किसमें जन, किसमें जनक कोशिका दो में विभक्त होकर नए जीवों में, नए जीवों को जनन, जन्म देती है? तो आंसर आपका हो जाएगा कि मोनोरा भी देती है और प्रोटिस्टा भी देती है, और ये जो होता है पुष्पी पादप, पुष्पी पादप जो होता है नहीं देती है, ठीक है, तो ये नहीं होगा। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी, तो सी नंबर आंसर सही होगा, ठीक है। तो देखिए ये मेरा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है कि तैंतीस नंबर, जिन अभिनेत्री मानव इंसुलेशन किसमें बनाता है? तो इसमें <clears throat> इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर पादप, ठीक है। तो मेरा लास्ट क्वेश्चन है, आप लोग जवाब दीजिएगा, ठीक है, कि लास्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसको हम पढ़ देते हैं कि इनमें से किसमें बंगाल का आतंक कहा जाता है? बंगाल का जो आतंक कहा जा-, कहा जाता है वह ज-, जल कुंभी को कहा जाता है, ठीक है, जल कुंभी को कहा जाता है। दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाकर प्रेस कर दे। दोस्तों मैं इसी तरह कुछ ऑब्जेक्टिव लेकर आता हूं जो कि Vvi objective हम लेकर आते हैं हमारे यूट्यूब चैनल बाबू स्टडी पर। दोस्तों अगर एग्ज़ाम का तैयारी संपूर्ण ढंग से करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों मैं और भी इसी तरह ऑब्जेक्टिव अपने यूट्यूब चैनल पे डालते रहूँगा, आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर देखिए। धन्यवाद।